फ्रेंड, आज जो मैं आपको इस वीडियो में रेमेडी बताने वाला हूं, आपके चेहरे पर बिना मेकअप की वो खूबसूरती दिखेगी कि आपको मेकअप करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और यदि आप इसे अपने चेहरे पर लगाकर आप मेकअप करती हैं तो यकीन मानना आपका मेकअप लंबे समय तक टिकेगा और आपके चेहरे पर वो खूबसूरती रहेगी कि आपने कभी सोचा ही नहीं होगा। और इसके पहले जब भी आप मेकअप करेंगी, आप इस रेमेडी को अपने चेहरे पर लगाकर ही मेकअप करेंगी। तो पूरा वीडियो ध्यान से देखना, क्योंकि आज का टॉपिक बहुत ही बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसलिए इसको बिल्कुल भी स्किप मत करना। देखिए फ्रेंड, आपको इस रेमेडी को, इस उपाय को बनाने के लिए सिर्फ और सिर्फ तीन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी, जो कि आपको बिना पैसों की ये तीन चीज़ें मिल जाएंगी। देखिए फ्रेंड, सबसे पहले आपको आधी चम्मच नींबू का रस चाहिए। आधी चम्मच नींबू का रस, एक चम्मच आपको शहद ले लेनी है और आधी चम्मच आपको गुलाब जल लेना है और आधी चम्मच आपको ग्लिसरीन लेनी है। बस इन्हीं चीज़ों की आपको ज़रूरत पड़ेगी और इसको हफ्ते में एक बार आप इसको यूज़ करें। फ्रेंड, मैं ज़्यादा कुछ नहीं कह सकता, बस जिस दिन आप इसको यूज़ करेंगी आप खुद सोचकर हैरान में पड़ जाएंगी कि इसके पहले मुझे इस वीडियो के बारे में क्यों नहीं पता चला, क्योंकि मैं जो आपको रेमेडी बताने वाला हूं आपका फेस दुगना खूबसूरत दिखाई देगा। इस सारे मिश्रण को मिक्स कर लेना, एक पेस्ट की तरह इसको तैयार कर लेना और जिस जिस जगह पर आप मेकअप करेंगी, गर्दन के आसपास भी और पूरे फेस पर, सब जगह इसको अपने फेस पर स्क्रब करते हुए लगा लेना। और फ्रेंड, कम से कम इसको 15 या 20 मिनट तक लगाए रखना। फिर इसके बाद आपको ना तो फेस वॉश से और ना ही साबुन से, इससे आपको अपना चेहरा धोना ही नहीं है, आपको केवल नॉर्मल पानी से ही अपना चेहरा धोना है। धोने के बाद आप अपने चेहरे पर ऐसी खूबसूरती देखेंगी कि मज़ा ही आ जाएगा। और फिर इसके बाद यदि आप मेकअप कर लेंगी तो फिर डबल खूबसूरती आपके चेहरे पर दिखेगी और आपको मेकअप करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। यह रेमेडी अपने चेहरे पर लगाकर चेहरा धोकर आप तैयार होने वाली क्रीम आप नॉर्मल तरीके से तैयार हो जाइए, आपके चेहरे पर मेकअप के बिना ही मेकअप जैसी खूबसूरत दिखे, खूबसूरत चेहरा आपका दिखेगा। आपको यकीन नहीं होता फ्रेंड, आज ही ट्राई कर लो, आप मुझे याद करेंगे कि आपने बहुत ही बेस्ट रेमेडी। फ्रेंड, नींबू स्वास्थ्य के लिए बेहद ही फायदेमंद होता है। इसमें विटामिन सी समेत कई तरह के पोषक तत्व मौजूद होते हैं जो कि आपके चेहरे को लंबे समय तक हेल्दी, स्वस्थ और चमकदार बनाए रखने के लिए बहुत ही कारगर साबित होता है। तो फ्रेंड, इस तरह के और वीडियो देखने के लिए हमारे यूट्यूब channel को सब्सक्राइब करके बेल का बटन ऑल पर सेलेक्ट जरूर कर लेना। और फ्रेंड, वीडियो अगर आपने देखा है और लाइक नहीं किया तो यार लाइक ज़रूर कर देना।